हलो स्टुडेंट्स आप सभी का सौगत है हमारे साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल आर्पी पब्लिक स्कूल जोगी ठेर में आज हम क्लास 10 की साइंस का चेप्टर नमबर 4 जो की कारवन एंड इट्स कमपाउंट्स है जिसे हिंदी में कहते हैं कारवन आवं उसके यूगी को लेकर उपस्तित हुए हैं और आज इस वीडियो में हम कारवन यूगी को का जो आयू पी एसी नामकरण है वो सीखेंगे तो हमारा आज का टॉपिक है नॉमेंक्लेचर आफ कारवन कमपाउंट्स कारवन यूगी को का नामकरण और इसमें हम आयू पी एसी नेम लिख रहे थे जिसमें हमने कारवाकसिलिक एसिड, एल्डिहाइड और कीटों के नामकरण कर लिये थे आज हम उससे आगे फोर्थ अगला ग्रूप ले रहे हैं जो की है अल्कोहल इसका फंक्शनल ग्रूप होता है क्रियात्मक सम्ग फंक्शनल ग्रूप ये होता है ओ एच और इसका जो आयूप ये नेम है ये होता है एल्केन आल इसमें एल्केनों में आल जोड़ दिया जाता है जैसे पहला है CH3OH इसका अगर हम इस्ट्रक्चरल फार्मूला देखें तो ये होगा CH3 और इससे जुड़ा हुआ है OH इसे मैंने अलग-अलग के भी दिखा दिया है तो इस तरह से रहना है कि कारवन की चारों से जगता है हाइड्रोजन से और इस OH से सभी से कितनी हो जाए चार हो जाए तो आप इसका नेम लिखेंगे तो कैसे लिखा जाएगा एक कारवन के लिए हम बोलते हैं मेथ सभी जगह सिंगल बॉंड है तो हो जाएगा मेथेन और इसमें आल जोड़ना है तो नाम हो जाएगा इसका मेथेन E हटाएंगे यहाँ से यह रेप्लेस हो जाता है आल से तो नेम हो जाएगा मेथेनॉल इसे हिंडी में भी लिख लिते हैं मेथेनॉल नेक्स्ट है बी यहाँ पर कारवन बन लिया था अब टू C2H5 इसे हम इस तरह से भी लिख सकते हैं CS3 CS2OH इसका अगर इस्ट्रक्चरल फार्मूला देखें तो कारवन दो लेने हैं और किसी एक कारवन से OH समू जोड़ना है बाकी सभी जगए कारवन की चार सहियों जगता पूरी करते हुए हाइडरोजन को कारवन से जोड़ देना है तो कारवन हो गए दो कारवन के लिए बोलते हैं एथेन एथ और इसमें जुड़ेगा एन और औल तो नेम हो जाएगा एथेन औल इसी तरह से C, C, 3, H, 7, OH इसे इस तरह से भी डिनोट कर सकते हैं C, S, 3, C, S, 2, C, S, 2 और OH इसका structural formula देखें तो कारवन तीन बनाने हैं 1, 2, 3, last वाले कारवन एटम से OH जुड़ा है बाकी सब जगए hydrogen इस तरह से इसमें add करना है कि कारवन की सभी चारो से हो जगता है complete हो जाए कारवन तीन, तीन कारवन के लिए बोलते हैं probe और single bond है तो in और इसमें जोड़ना है all तो name हो जाएगा propanol हिंदी में भी लिखें तो propanol इसे भी लिख देते हैं हिंदी में ethaneol इसी तरह से next है d कारवन अब की बार 4 तले इसी का एक और रूप देख लेते हैं C3H7OH इसका molecular formula same ही है बस यहाँ पर थोड़ा सा change कर रहे हैं CH3CH और CH3OH यहाँ पर बिल्कुल last में OH था और इस वाले formula में क्या किया गया है बीच वाले carbon atom से OH group को जोड़ा गया है इसका structural formula देखें तो carbon तीन बनाने हैं 1,2,3 दूसरे नमबर के carbon atom से hydroxy group मतलब OH जोड़ना है और सभी जगए hydrogen इस तरह से जोड़ने हैं कि सभी carbon परमाड़ों की जो सही हो जगता है वो चार हो जाए अब रहेगा तो यह propanol ही क्योंकि carbon परमाड़ों की संख्या कितनी है इसमें तीन है तो अभी इसमें और इसमें अंतर क्या है अंतर है इन जो OH hydroxy group है उसके numbering की यह बिलकुल लास्ट में लगा हुआ है जनरली जिधर से यह functional group क्रियात्मक समूपास में पढ़ता है उसे हम one number देते हैं उस वाले carbon atom को तो one two three तो इसका मतलब यह बिलकुल पहले number के carbon से जुड़ा हुआ है इधर देखें तो अगर हम इस साइड से numbering करेंगे तो one two और यह three इधर से numbering करेंगे तो one two और यह three किदर से भी numbering करें यह hydroxy group कौन से number के carbon पर आ रहा है दूसरे number के carbon पर तब इसे हमें यहाँ पर तो हमने इसका जो name लिखा उसमें one लिखा रही तो अगर लिख देते हैं तो भी सही है नहीं लिखेंगे तो भी सही है लेकिन इसमें हमें बताना ही पड़ेगा कि hydroxy group दूसरे number के carbon से जुड़ा हुआ है तब यह हो जाएगा propanol two या इसे हम लिखेंगे propane to all हिंदी में लिखते हैं इसको propane to all इसी तरह से next है CH3 CH2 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 OH इसमें carbon atom कितने हैं 1,2,3,4 इसका structural formula भी देख लेते हैं carbon 4 चौथे number के carbon atom से OH जोड़ना है बाकी सब जगए hydrogen जोड़ना है इस तरह से जोड़ लेंगे कि सभी carbon परमाड़ों की सही हो जगता या bond 4 हो जाएगा तो इनका जो name होगा चार carbon atom को हम बोलते हैं but तो नाम हो जाएगा but, an जुड़ेगा और all जुड़ेगा तो name हो गया full इसका butanol इसमें भी हम numbering कर सकते हैं तब इसका जो name होगा तो butanol या फिर butanol 1 दिख सकते हैं इसी तरह से एक और देख लेते हैं CS3, CS2, CS2, CS2 और OF या इसे इस तरह से लिखा जा सकता है CS3, CS2, CS2, CS2 और CS2 इस carbon atom से जुड़ा है OH तो carbon atom कितने हो गया है? 5 5 carbon के लिए बोलते हैं paint और इसमें हमें जोड़ना है क्या? एन, पहले एन, paint एन, और इसमें functional group all उसका suffix होता है all तो name हो जाएगा paint in all paint in all, one, या paint in one, all paint in, paint in all next है halogen group ऐसे carbon compounds जिनमें halogen समूझ जुड़ा होता है तो इसे हम बोलेंगे hello alken इनका IUPAC name भी यही hello alken होता है functional group की बात करें functional group तो इन में क्या जुड़ा होता है? कोई भी halogen पर माड़ू जिसमें क्या-क्या हो सकता है? या तो यह chlorine होगा या फिर यह bromine होगा या फिर यह iodine होगा या फिर fluorine भी हो सकता है तो किस तरह से इनका name लिखेंगे? देखते हैं पहला पहला है CH3 CL या इसे हम इस तरह से भी लिख सकते हैं CH3 और CL तो इसमें एक ही कारवन है एक कारवन के लिए हम क्या बोलते है? methane methane और chlorine जुड़ा हुआ है तो इनका जो suffix है मतलब बाद में जुड़ने वाला ऐसा कुछ होता नहीं है इनका हमेशा prefix लिखा जाता है suffix में इसको नहीं लिखते है तो prefix इनका होता है hello तो chlorine है तो chlorine के लिए हम लिखते हैं chloro और ब्रोमीन के लिए लिखा जाता है ब्रोमो और आयोडीन के लिए लिखते हैं आयोडो फ्लोरीन अगर कहीं पर है तो उसे लिखते हैं फ्लोरो तो यहाँ पर है क्लोरीन क्लोरीन के लिए क्या लिखेंगे क्लोरो तो नेम हो गया इसका क्लोरो मेथेन क्लोरो मेथेन इसी तरह से सी एच ट्री बी आर या इसे हम स्ट्रक्चरल फार्मूला में इस तरह से लिखेंगे बी आर तो ब्रोमीन के लिए क्या लिखा जाता है ब्रोमो तो इसका नेम हो जाएगा ब्रोमो और एक कारवन है मेथेन तो नाम हो गया इसका ब्रोमो मेथेन इसी में अब अगर यहां पर क्लोरीन, ब्रोमीन या आयोडीन, अगर आयोडीन होगा तो यह हो जाएगा आयोडो मेथेन अगर फिलोरीन होगा तो फिलोरो मेथेन अब अगर यह क्लोरीन, ब्रोमीन या आयोडीन है इनमें संख्या यहाँ पर एक है, यह चेंज हो जाए डबल हो जाए या ट्रपल हो जाए या चारो आटम इसी के हो जाए तब कैसे इनका नेम लिखेंगे तो CH2 CL2 means इसका जो structural formula है वो इस तरह से CL H और यह C इस वाले में एक ही chlorine परमाडू है यहाँ पर इसमें 1, 2 दो परमाडू है दो एटम है chlorine के तब इसका नेम कैसे लिखेंगे रहेगा तो यह chloro और one carbon है तो methane है तो chloro methane है chloro और methane लेकिन फिर इसमें और इसमें अंतर क्या है अंतर है chlorine की संख्या का यहाँ पर एक है यहाँ पर दो परमाडू है तब एक के लिए अगर कहीं पर परमाडू की संख्या को हमें दर्फाना पड़ता है तब उन्हें एक के लिए लिखा जाता है mono दो के लिए लिखते हैं die तीन के लिए लिखा जाता है try और four के लिए लिखा जाता है tetra पांच हैं तो उसके लिए लिखते हैं penta और अगर छे हैं तो लिखा जाता है उसे hexa हलाकि इतनी जरूरत नहीं पड़ेगी हमें चार तक ही जरूरत पड़ती है तो इसमें एक है एक के लिए monocloromethine तो ये understood होता है कि एक ही chlorine है लिकिन जब यहाँ पर दो आ गए तब हम इसे बताते हैं कि इसकी संख्या कितनी है तो दो के लिए क्या लिखा जाएगा डाई तो इसका नेम हो जाएगा डाई क्लोरो डाई क्लोरो मेथेन डाई क्लोरो मेथेन इसी तरह से next CH2 आई तू या C आई इधर आई इधर H इधर भी H तो इसमें भी दो आयोडीन पर माडू जुड़े हुए हैं तो दो के लिए डाई और आयोडीन के लिए क्या लिखते हैं आयोडो तो डाई आयोडो अगर दो ब्रोमीन होंगे तो डाई ब्रोमो मेथेन अगर यहाँ पर फ्लोरीन होगा तो डाई फ्लोरो मेथेन next CH अब इनकी संख्याद दो से और बढ़ जाए means यह तीन हो जाएं जैसे CH CL3 यह क्लोरोफॉर्म होता है इसका structural formula C यहाँ पर क्लोरीन क्लोरीन इदर hydrogen और इदर भी क्लोरीन तीन जगहे क्लोरीन एक तरफ hydrogen जुड़ा हुआ है तब तीन परमाणूं के लिए क्या लिखते है ट्राई तब यह हो गया ट्राई और ट्राई क्या है क्लोरीन तो क्लोरो ट्राई क्लोरो और एक कारवन के लिए मेथेन तो नेम हो गया इसका ट्राइकलोरो मेथेन इसी तरह से एक और देखते हैं CH BR 3 इसका structural formula C इधर BR इधर BR इधर VBR और इधर hydrogen तब कितने तर्माड़ो ब्रोमीन के 3 तीन के लिए क्या लिखेंगे ट्राइ और ब्रोमीन के लिए ब्रोमो तो ट्राइ ब्रोमो और मेथेन तो नेम हो गया इसका ट्राइ ब्रोमो मेथेन इसी तरह से next है CH और I 3 या इसे लिख सकते हैं CH आयोडीन आयोडीन और यहां पर आयोडीन तो तीन आयोडीन पर माड़ो हैं तो ट्राइ ट्राइ आयोडो और ट्राइ आयोडो मेथेन अब यदि इनकी संख्या तीन से भी जादा हो जाए means C C C 4 या इसे इस तरह से भी लिख सकते हैं C C C C C C मेथेन में सारे हाइडोजन हटा करके क्या जोड़ा गया है क्लोरीन तब इसमें कितने क्लोरीन पर माड़ो है 4 4 के लिए लिखा जाता है टेट्रा तो 4 कारवन सरी 4 के लिए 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 लि क्लोराइड इसी तरह से next CH3 CH2 BR इसी में अगर क्लोरीन की जगह यहाँ पर ब्रोमीन होता तो हो जाता टेटरा ब्रोमो मेथिन आयोडीन होता तो टेटरा आयोडो मेथिन फ्लोरीन होता तो टेटरा फिलोरो मेथिन अब next है इस टाइप का जिसमें दो कारवन परमाडू है उससे जड़ा हुआ है ब्रोमीन अब इसे और इसका structural formula कारवन कितने हैं दो कारवन बरमा लिए एक कारवन परमाडू से जड़ा हुआ है ब्रोमीन और बाकी सब जगहें सारी से जगता है हाइड्रोजन से तो इसका नेम क्या हो जाएगा दो कारवन दो कारवन के लिए हम क्या बोलते हैं एथेन तो ये तो हो गया एथेन और इसमें क्या जड़ा हुआ है ब्रोमीन तो नेम हो जाएगा इसका ब्रोमो एथेन इसी तरह से CS3 CH2 CS3 I इसका इस्ट्रक्चरल फार्मूला लिखें तो C C C और I लास्ट वाले कारवन परमाणू पर लगा हुआ है आयोडीन तो हाइड्रोजन सब जगे इस तरह से लगा लेंगे कि सब ही कारवन परमाणूं की सेज़क्ता 4 हो जाए अब कारवन की संख्या 3 3 के लिए बोलते है प्रोपेन अब कारवन की संख्या 3 आयोडीन के लिए बोले जाता है आयोडो तो नेम हो जाएगा इसका आयोडो प्रोपेन आयोडो प्रोपेन अब इसी में अगर यहाँ पर ब्रोमीन की जगए क्लोरीन होता तो यह हो जाता क्लोरोएथेन आयोडीन होता तो आयोडोएथेन इस वाले में अगर यहाँ पर क्लोरीन है तो क्लोरोप्रोपेन ब्रोमीन है तो ब्रोमोप्रोपेन फिलोरीन है तो फिलोरो प्रोपेन अब इन ही में थोड़ा सा इस्ट्रेसे भी मिल सकता है CH2 CH2 इदर CL और इदर भी CL इसका स्ट्रक्चर इस्ट्रेसे बना सकते हैं C, H, H, C, इदर H, इदर H दोनों तरफ CL जब इस वाले कारवन से भी जुड़ा हुआ है इस वाले कारवन से भी जुड़ा हुआ है तब क्लोरीन कितने परमाडू है? दो परमाडू है तब ये क्या होगा? डाई किलोरो दो परमाडू के लिए डाई और क्लोरीन है तो क्लोरो, ब्रोमीन होता तो ब्रोमो, आयोडीन होता तो आयोडो तो डाई क्लोरो है ये और दो कार्वन एटम, दो कार्वन एटम के लिए बोले जाता है एथेन तो ये हो गया डाई क्लोरो एथेन अब इसमें ये जो डाई क्लोरो हमने लिखा है तो अगर ये एक ही कारवन पर माड़ू उपर क्लोरीन होता तब तो हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं लेकिन यहां पर ध्यान से देखें तो ये अलग-अलग कारवन पर माड़ू उपर है ये पहले नमबर के कारवन पर और ये दूसरे नमबर के कारवन पर तो उनकी संख्या को भी हमें यहाँ पर दिखाना पड़ता है तो कौन-कौन से नमबर के कारवन एटम पर है पहले नमबर के कारवन एटम पर है तो पहला लिख दिया और दूसरे नमबर के कारवन एटम पर है तो उसका फुल नेम हो जाएगा 1,2 मतलब पहले नमबर के कारवन पर और दूसरे नमबर के कारवन पर डाई का मतलब 2 क्लोरो का मतलब क्लोरीन परमाडू पहले और दूसरे नमबर के कारवन अटम पर 2 क्लोरीन परमाडू लगे हैं और ये एथेन है इसी तरह से अगर यहां पर क्लोरीन की जगह है आयोडीन हो जाता तो यह हो जाता 1,2 डाई आयोडो एथेन ब्रोमीन होता तो 1,2 डाई ब्रोमो एथेन Next LCH ब्रोमीन और यह ब्रोमीन दो दो ब्रोमीन जुड़े हुए है इस वाले कार्वनेटम से भी और इस वाले कार्वनेटम से ही इसका इस्ट्रक्ट्रल फार्मूला देखें तो C, bond C दोनों कार्वन परमाड़ों से एक एक H जुड़ा हुआ है और दो दो ब्रोमीन परमाड़ों जुड़े हुए है तो टोटल कितने ब्रोमीन परमाड़ों जुड़े हुए है यहाँ पर 1,2,3,4 तो नाम क्या हो जाएगा चार के लिए चार के लिए हम लिखते हैं टेटरा अब ब्रोमीन के लिए ब्रोमो अब दो कार्वन एटम है दो कार्वन एटम के लिए एथेन तो नाम हो गया इसका टेटरा ब्रोमो एथेन लेकिन कौन से यहाँ पर पहले नमबर का कार्वन एटम और दूसरे नमबर के कार्वन एटम पर दो दो पर्माडू लगे हुए हैं तो सभी कहां कहां लगे हुए हैं यह ब्रोमीन पर्माडू दूसरे नमबर के कार्वन एटम पर तो 1,1 2,2 टेटरा ब्रोमो एथेन इसी तरह से अगर यहाँ पर क्लोरीन पर्माडू हो जाए तो यह क्या हो जाएगा 1,1 2,2 टेटरा क्लोरो और एथेन नेक्स्ट है CH3 CS2 CS2 और CS2 और यहाँ पर ब्रोमीन तो कार्वन एटम इसमें कितने हैं 1,2,3,4 4 कार्वन एटम के लिए क्या बोलते हैं ब्यूट तो यह तो हो गया ब्यूटेन अब एक ब्रोमीन है तो ब्रोमीन इसका प्रीफिक्स क्या लगेगा ब्रोमो तो नेम हो गया इसका ब्रोमो ब्यूटेन ब्रोमो ब्यूटेन तो आज की वीडियो में बस इतना ही नेक्स्ट वीडियो में हम कार्बन योगिकों के रासानिक गुर्धर्मों को लेकर उपस्थित होंगे तब तक के लिए धन्नवाद